वेद्भूशन जी आपसे शुरू करना बड़ा लाज़मी सा है यह जो पूरी घटना है सर। समाज की जब हम बात करते हैं कैसे देखें इसे इसे तमाशा देखना ज़्यादा पसंद है बजाए कि यह अपनी जम्मदारी निभाए। जीनत यह कहते हैं देर आयत दुरूस्त आयत हमारे दिल्ली पुलिस का कोई सिपाई यह थानेदार पैसे का भूका नहीं है वी आर नोट बैगर्स उनकी जो कुरवानी है उसको कम से कम दिल्ली की सरकार ने दिल्ली के सीम ने तब रिकोगनाईज किया जब हम लोगोंने मैंने ट्विट किया सीम को एलजी को अपने कमिशनर को कि यदि इसके कमपनसेट एक्सग्रेशिया नहीं दिया गया आप पंजाब में एक सिपाई मरता है मुझे उसका दुख है मेरा साथी था पुलिस का खाकी वर्दी वाला था फगवारा मरता है आप अगले दिन दो करोड ठीक है हम सैटिसफाइड है कि कम से कम मेरे ट्विटर के बाद मेरे कहने के बाद कि हम धरने पर बैटेंगे यह दि इसको न्याय नहीं मिला तो कम से कम दिल्ली सरकार ने अपने आखे खोली हो राज सुबह उनके ट्विटर हैंडल से यह मैसीज आया कि हमने एक करोड लोगों उनको किस तरह से कंधर पर उठाकर रखा था बहुत से अंगनित रीजन डिली ने पूरे हिंदुस्तान में पुलिस की जो कुरवानिया है पुलिस की जो शाधत है पुलिक ने भी रिगोगनाइस किया है और उनको माना है कि हाँ पुलिस ने शाधत दिये परनतु जो पब्लिक का जो एक रुजहान जो आप जिसकी बात कर रही थी मैं अप्रिशेट करता हूँ कम से कम आपने इस चीज को माना कि समाज के अंदर वो फीलिंग भावना है या किसी को मदद करने की नहीं है समाज इन सब चीजों से दूर होता जा रहा है आपने बुराडी का ए रिकार्ड हो गई और इस एस आई की आप देखिए बोल्ड नेक्स देखिए कि लेडी ने केवल उसको कोई काल नहीं थी उसने कोई लिखा पड़ी नहीं की मैं आपको एफ आई यार की कौपी दिखा देता हूँ चार नंबर ये एफ आई आर है जो मायापुरी ठाने में दर्ज हुई है उस एस एस आई ने केवल उस लेडी के एक बार कहने से उसके साथ उसकी साथ कोई सिपाई नहीं था यदि फॉर्मल्टी में लगता तो सिपाई लिखा पड़ी होती पता लगता आदा घंटा उसकाम में चला गया बिना किसी सोच समझ के उसने हिम्मत करके उस लेडी के साथ गया उस आदमी को जो क्रिमिनल था अनीश उसको उन्होंने ग्रैप करने की कोशिश की और उसने उठा कर जिस तरह से खुले आहम चक्कू का इस्तमाल करके बारे बार उसको किये शीरियस इंजरी आई उस प्रकरण में सुनिये देखे सर न्याय तो सबका हक बनता है उस प्रकरण में पुलिस की लापरवाई अठारा हजार पुलिस वाले उस राद तैनाथ थे आपको पता है उस दिन लापरवाई हुई है तो हुई है यहां लोगों की गलती है तो है जाज चल रही है इसलिए तो हमें के अंदर 42 दिन वाद पुलिस वालों के ऊपर कोर्सिव एक्शन हो था 42 दिन लगे थे निर्भया केस के अंदर जिसमें पूरा हिंदुस्तान में आग लगी थी आप थोड़ा इंतियार करें इसमें भी पुलिस वालों की गलती नजर आ रही है उसके लिए उस प्रकरण में जो हुआ है वो भी जायज बाते रखी जाएंगी और यहां जो हुआ है वो भी जायज बाते रखी जाएंगी मूल यह है